अस्लाम लेकूं, दी स्मार्ट स्कूल, क्लास हश्टम, उर्दू, वीडियो सबक अवर आज की सबक का मुझू है, मुतजाद वामतराद फल्फास, क्लास हश्टम इस सबक का दुरानिया है 35 मिनट, दिरकार वसाइल, कापी और पैंसे प्यारे साथियों, सबक का वकाइदा आगास करने से पहले, आप सबके पास कापी और पैंसल का होना जरूरी है आज के सबक के मकासित ये हैं, इस सबक के इहत्ताम पर आप इस काबिल हो जाएंगे कि मुतजाद और मुतरादिफ फल्फास की तारीफ बता सकें जुम्लों में मुतजाद और मुतरादिफ फल्फास की पेश्चान कर सकें अल्फास की मुतजाद और मुतरादिफ फल्फास लिख सकें मुतजाद और मुतरादिफ फल्फास की तारीफ हम जानेंगे मुतजाद फल्फास ऐसे अलफाज जो माइनी के अदिबार से एक दूसरे की जिद या उल्ट हों, मुतजाद अलफाज कहलाते हैं मसलन, अबाद, वेरान ये दोनों अलफाज एक दूसरे की उल्ट माइनी रखते हैं इसी तरह बाखबर, बेखबर, अमीद, यास ये ऐसे अलफाज हैं जो एक दूसरे की जिद हैं मतरादिफ अलफाज, एक ही माइनी रखने वाले मुक्तरिफ अलफाज, आप वस्प में मतरादिफ अलफाज या हम माइनी अलफाज कहलाते हैं मसलन, अमीर, मालदार मालदार का मतलब भी अमीर है यानि ये दोनों हम माईनी अलफाज है बाग, जमन, इसी तरह हसीन और जमील जमील का मतलब भी हसीन है यानि ये तमाम अलफाज आपस में हम माईनी अलफाज है मतज़ाद और मतरादिफ अलफाज की मसीद वजाहत के लिए हम दर्जे जुम्ले परेंगे जल्द सोना और जल्द जागना सिहत के लिए मुफीद है हमें दूसरों की मुश्किल असान करनी चाहिए अब बच्चों आप हद किशीदा अलफास पर गोर कीजिए हद किशीदा अलफास सोना और जागना यह ऐसे अलफास हैं जो एक दूसरे के उल्ट पाइनी रखते हैं इसलिए तरह मुश्किल और असान यह भी ऐसे अलफास हैं जो के एक दूसरे की जिद आई यानि इन जुम्लों में मुटजाद अलफास का इस्तमाल किया गया है अब हम हिस्सा बे के जुम्ले परेंगे हमें जोको शोख से तालीम हसल करनी चाहिए मिहनत से कामजाबी वा कामरानी मिलती है अब आप हände किशीदा अलफास पे अगर गोर करें जोको शोख, कामजाबी और कामरानी ये ऐसे अलफास हैं जो के एक जैसे माईनी रखते हैं यानि इन जुम्लों में मतरादिफ अलफास का इस्तमाल किया किया है अब हम सरकर्मी नंबर एक हल करेंगे सरकर्मी नंबर एक में आपको जुम्ले दिये गे हैं आपने इन जम्लों में से मतेज़ाद और मतरदिव अलवास की निशानदे ही करनी है बसलें अक्सर हुकमरान एकदार और एक त्यार का खल्बत استعمال करते हैं आपने इस बात की निशानदे ही करनी है कि इस जम्ले में मतेज़ाद अलवास इस्तमाल हुए हैं या मुत्रादिफ अलफास इस्तमार हुए है सरक्रमी हल करने के बाद आप सरक्रमी की जाँच जो इस जवाबी कापी की मदद से करेंगे अक्सर हुकमरान एकदार और अख्तियार का खलत इस्तमार करते हैं एकदार और अख्तियार ये दोनों हमेनी अलफास है यानि इस जुम्ले में मतरादिफ अलफास का इस्तमाल किया गया है तारी, फता और शकस्त के कानामों से बरी बरी है फता और शकस्त के अलफास एक दुसे के उल्ट माईनी रखते हैं यानि मुत्साद अलफास का इस्तमाल किया गया है इनसान को नेक और बद की पहचान करनी चाहिए नेक और बद यानि ये दोनों अलफास एक दुसे की जिद हैं यानि इस जुम्ले में मुटजाद अलफास का इस्तमाल किया गया है हबर की ताइद और हमायत में बेयानात दिये गे इस जुम्ले में मुत्रादिफ अल्फास का इस्तमाल किया गया है हम्त में अल्ला ताला की तारीफ और तसीफ बियान की जाती है तसीफ का मैनी भी तारीफ है यानि इस जुम्ले में मुत्रादिफ अल्फास का इस्तमाल किया गया है हजुम में कवी और जाइफ लोग मजूद हैं कवी का मतलब क्या ताकतवार और जाइफ कमजोर लोगों को कहा जाता है यानि कवी और जाइफ ये दोनों अलफाज एक दूसे की जिद हैं यानि इस जुम्ले में मुतजाद अलफाज का इस्तमाल किया गया है आपको गुम्रा करने वाला शक्स आपका दोस्त नहीं दुश्मन है दोस्त और दुश्मन यानि मुतजाद अलफास का इस्तमाल किया गया है सचाई इन्सान को रफ़त और बलंदी अता करती है रफ़त का मतलब भी बलंदी है यानि इस चुम्रे में मतरादिफ अलफास का इस्तमाल किया गया है मतरादिफ और मतसाद अलफास की मजीद महश्क के लिए आप सरगर्मी नमबर दो हासल करेंगे सरगर्मी नमबर दो में अलफास की एक फरिस दी गई है आपने इन अलफास के मतजाद अलफास लिखने है और मतरादिफ अलफास लिखने है मसलन बौखील का मतजाद अलफास सखी और मतरादिफ अलफास कंजूर सै इसी तरह आपने बाकि तमाम अलफास के मतराद अलफास लिखने है अब आप सर्गन्मी की जाँज जवाब की मदद से कीजिए आज के सबक आदा करें तो आज हमने मतसाद और मतरादिफ अलफास की तरीफ जानी आपने जुम्लों में मतसाद और मतरादिफ अलफास की पहचान की और अलफास के मतसाद और मतरादिफ अलफास लिखे गर का काम आपने सरगनेवी नमबर दो में दिये गए अलफाज मतजाद और मतरातिफ में से कोई से पांच मतरातिफ अलफाज और पांच मतरातिफ अलफाज को अपने जुम्लों में इस्तमाल करना है यकिन आज के सबक से आपने बहुत कुछ सीखा होगा शुक्रिया अल्हाफीज